ये क्वेश्चन है जो मेरे से ऑलमोस्ट मेरे हर सेशन में कोई ना कोई ज़रूर पूछता है, स्पेशली आप लोगों की एज ग्रुप में, कि सर आपकी सारी बातें समझ आती है लेकिन हमको ये नहीं समझ आता हम करें क्या, है ना, कि डिफरेंट क्या करें, अपने पोटेंशियल को कैसे पहचानें, कुछ अलग करें तो क्या करें। आप कहते हो अलग करो, अलग तो अलग क्या करें। तो अब हमको ढूंढना है आज मिल करके कुछ ऐसे करियर ऑप्शंस जो ज़्यादातर लोगों को या तो पता ही नहीं है, पता भी है तो उनको ये नहीं पता है कि इसकी बड़ी विजन क्या है। उनको लगता है कि हाँ इसमें कुछ नहीं पड़ा है, लेकिन हो सकता है उसमें बहुत कुछ पड़ा हो। जैसे फोटोग्राफी, अगर आप बात करोगे अपने घर वालों से या किसी से भी, तो वो क्या कहेंगे, क्या करेगा फोटोग्राफी करके, पासपोर्ट साइज की फोटो खींचेगा क्या, माइंड में वही आता है। लेकिन आपके सामने एक फोटोग्राफर बैठा हुआ है। तो किसी भी फील्ड की कोई लिमिट नहीं है, बस विजन चाहिए होती है बड़ी हमको। अगर एक आइडिया दूं तो जितना आप पूरी जिंदगी में कमाने का सोच रहे हो, अगर मैं फाइनेंशियली भी बात करूं, उतना एक महीने में कमा सकते हो। ये बात समझ आती है, डाइजेस्ट होती है? नहीं होती है। <laughs> नहीं होती है, है ना?
होती तो है बट ये एक तरह से क्वेश्चन मार्क बन जाता है हमारी लाइफ में कि कैसे हम इस तरफ परस्यू कर सकते हैं।
हाँ, राइट, कि हम कैसे आगे बढ़ें, है ना, क्योंकि हम देख नहीं पाते हैं। जो देख सकते हैं वो अपना एक्सपीरियंस शेयर नहीं करते हैं दुनिया के साथ में, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि मैं अपने सीक्रेट्स को अपने पास ही रखूं, कहीं और भी लोग मेरी फील्ड में आ गए तो मेरा पता नहीं क्या होगा। तो यहाँ पर कुछ अलग होने वाला है। If you have something to say, कुछ आइडियाज़ हैं कि ये किया जा सकता है लेकिन मेरे को ये नहीं पता कैसे, तो मैं आपको एक ब्रॉडर विजन दे सकता हूँ कि ये कहाँ तक आप इसमें जा सकते हो और कैसे जा सकते हो।
सर जैसे मेरा इंटरेस्ट है नेल आर्ट्स वगैरह और ये सब क्रिएटिव फील्ड्स जितनी भी हैं, तो उसमें मैं देखती हूँ जैसे नेल आर्ट्स के लिए आजकल कोई प्रोफेशनल हमें कोई ट्यूटर नहीं है या कोई देने वाला, जितना हम सीखते हैं वो ऑनलाइन या यूट्यूब से वीडियोज़ वगैरह देख के सीख पाते हैं। तो अगर मैं उस टाइप का कुछ खोल सकती हूँ जैसे जिसमें मैं नेल आर्ट प्रोफेशनली सिखा दूँ या फिर अपना खुद का नेल आर्ट का सलून जैसे जिसमें मैं नेल आर्ट की सर्विसेज देती हूँ, क्योंकि ये भी बहुत कम है आजकल नेल आर्ट के सलून्स वगैरह भी, तो ये कोई नई फील्ड होगी एक।
Excellent idea, let's give a big hand for her. हाँ, why not, why not. इसमें भी इतना पोटेंशियल है जिसकी कोई हद नहीं है। मतलब ऑनेस्टली बता रहा हूँ, ये जो छोटी छोटी चीजें होती है ना, वो आपको लग रहा होगा ये बहुत छोटा सा काम है, दिस इज समथिंग ह्यूज. अगर इसको आप ध्यान से थोड़ा सा बड़े लेवल पे देख पाओगे, क्योंकि मेरा क्या है, मैं एकदम से जैसे ही आप आइडिया देते हो ना, एकदम बड़ा हो जाता है माइंड के अंदर, नजर आ जाता है कि क्या हो सकता है अगर आप सही से उसको एग्जीक्यूट करो तो। देखो, आपको कोई बहुत बड़ी जगह तो चाहिए नहीं उसके लिए, तो आपको एक काउंटर चाहिए एक तरीके से। तो वो काउंटर कहां पर मिल सकता है आपको? किसी भी शॉपिंग मॉल में मिल सकता है। शॉपिंग मॉल्स में शुरू में आपको कुछ परमानेंट भी लेने की जरूरत नहीं है। जैसे एक सिलेक्ट सिटी वॉक है साउथ दिल्ली में, वहां पर आप जाओगे तो वहां पर हफ्ते में एक दिन ऐसा होता है जब वहां पे स्टॉल्स लगती है और वो बहुत ही रीजनेबल रेट के ऊपर होती है। तो अब अगर
सर ये जो नेल आर्ट होती है वो पर नेल 500 600 ये लोग चार्ज करते हैं
that's what, तो पर नेल आप 500 चार्ज करते हो पर नेल।
पर नेल। ऐसा।
कोई मुझे भी लगा लो अपने साथ, हमें भी थोड़ा पैसा कमवा दो जी। ये तो बहुत कमाई का धंधा है भाई। मतलब what you are saying is पर नेल पांच सौ रुपए। तो अगर दस नेल देखा जाए, दस पे कराती है फीमेल्स या एक हाथ पे कराती है?
Yes sir, I have asked on. नहीं सर, टेन टू।
टेन पे, तो that means पांच हजार रुपए हो गया इसका।
Yes sir. और सर टो आर्ट भी होती है, टो आर्ट भी होती है।
हाँ, अच्छा, टो आर्ट है वो अलग,
Yes
और किसी की एक्स्ट्रा उंगली है तो अलग, जैसे ऋतिक रोशन की एक्स्ट्रा है। तो अब तो इसका मतलब, अब देखो ना, इसको कहते हैं दिमाग चलाना। अब आपने ये आइडिया दिया, अब लगाओ दिमाग कितना बड़ा हो सकता है ये, मतलब it is huge. एक प्रॉब्लम है तो अपॉर्चुनिटी भी है। प्रॉब्लम क्या है कि इसके कोई इंस्टीट्यूट नहीं है, यानी कि आपको कोई डिग्री नहीं चाहिए, कोई डिप्लोमा नहीं चाहिए, आपको सीखना है। कोई आकर के आपसे ये नहीं पूछने वाला कि आपने कहां से सीखा है।
sir, but I know already.
That's what I am saying. मैं सिर्फ आपकी बात नहीं कर रहा, मैं पूरे इंडिया की बात कर रहा हूं, क्योंकि अभी सिर्फ आपका आइडिया नहीं रहा, सबका हो गया है। <laughs> देखो, आप भी घर जाकर के सोचोगे मैंने क्या कर दिया। अब इस लाइन में ज्यादा कंपटीशन होगा एंट्रेंस एग्जाम नहीं, नेल आर्ट, हर जगह नेल आर्ट देखो, और ऐसे लाखों करोड़ों प्रोफेशंस हैं अगर दिमाग खुला है किसी का तो। देखो प्रॉब्लम के साथ में अपॉर्चुनिटी कैसे देखते हैं। नंबर वन, आपको कोई डिग्री नहीं चाहिए, कोई डिप्लोमा नहीं चाहिए, कोई एंट्रेंस क्रैक नहीं करना है, ऑनलाइन सीख सकते हो, यूट्यूब से सीख सकते हो। उसके बाद में क्या किया, आपको आजमाना है, ट्राई करना है, यानी कि कुछ ऐसा करना है कि अगर कोई आपको पांच सौ रुपए पर नेल का दे रहा है तो that person should feel कि कुछ कमाल का है, आपकी जो स्किल है वो कमाल की है। तो वो कैसे होगी, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो प्रैक्टिस कैसे करोगे, आप देखते जा रहे हो, यूट्यूब से सीखते जा रहे हो, और अपनी मदर को पकड़ा, अपनी दादी को पकड़ा, हाँ, अपनी फ्रेंड्स को पकड़ा, अपने रिलेटिव्स को पकड़ा, सबको पकड़ करके आजा बेटा, आजा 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 आजा, लगे हुए हो, लगे हुए हो। मतलब जब पूरे तरीके से आपने प्रैक्टिस कर ली, एक दो महीने तक, तीन महीने तक, पूरा कॉन्फिडेंस आ गया, तो आपने क्या किया, किसी ऐसे मॉल को चूज किया जो उस पर्टिकुलर सिटी में टॉप पे है, क्योंकि ये पांच हजार रुपए जो है वो कोई हर कोई तो देगा नहीं, तो ऐसे किसी जगह पे जाना पड़ेगा जहां पे ऐसे लोग आते हों। तो वहां पे आपने क्या किया, स्टॉल लगाई, कुछ फोटोग्राफ्स वगैरह लगा दी डिजाइन की, जो भी आपने अपने एक्सपेरिमेंट करे हैं अपनी दादी के हाथ के और मम्मी के हाथ के, ये देखो <laughs> है ना, तो वो सब आपने दिखाया उनको, बताइए जी आपको कौन सा चाहिए, क्या चाहिए। अगर दिन का, पूरे दिन में पता नहीं कितने लोग वहां पर आने वाले हैं, हजारों लोग आने वाले हैं, उसमें से सिर्फ दस लोगों का भी आपने नेल आर्ट किया, कमाया कितना, पचास हजार रुपए।
बन गए एंटरप्रेन्योर लगा क्या? इन्वेस्टमेंट कितनी हुई? अब मरे से मरा मैं कहता हूं चलो दस नहीं भी आए, पहली बार आपने जब किया, क्योंकि धीरे धीरे वर्ड ऑफ माउथ फैलता है, ठीक है ना, धीरे धीरे, एकदम से रातों रात नहीं होता। पांच हजार की आपने वो स्टॉल लगाई और सिर्फ दस हजार रुपए भी वहां से आए, पांच हजार भी आए, जितना लगाया उतना भी आ गया, और आप लगाते जा रहे हो लगाते जा रहे हो, तो धीरे धीरे काम अपने आप ही बढ़ जाएगा जब वर्ड ऑफ माउथ स्प्रेड होगा, अगर आपके काम में दम है तो। जो मैं हमेशा कहता हूं ना, काम पे फोकस करो, रिजल्ट को छोड़ो। अब समझ आ रहा है क्यों बोलता हूं कि if you are doing something extraordinary तो लोग खुद चल करके आपके पास में आएंगे ना। हाँ आप बोलिए।
ऐसा हो कि हम होम डिलीवरी पहुंचा सके डायरेक्ट फार्मर से खरीद कर कस्टमर को प्रोवाइड कर सके उस वजह से कस्टमर भी सेटिस्फाइड हो और फार्मर भी सेटिस्फाइड हो।
Excellent, let's give a big hand for him. हाँ देखो ऐसे सोचते हैं, अभी सुनने में आपको बड़ा छोटा सा आइडिया लग रहा होगा, बट ये कितना इंटरेस्टिंग है, मतलब इसको करने में भी कितना मजा आएगा और इसका पोटेंशियल भी कितना ज्यादा है। इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं है इसके अंदर भी। मान लो हमारे आसपास में कुछ फार्म्स हैं, दस किलोमीटर बीस किलोमीटर दूर कुछ ऐसे एग्रीकल्चरल फार्म्स हैं, वहां पर आप गए, जा करके उनसे बात करी, बात करने में आपका जा क्या रहा है, इसको एक मूवी की तरह क्यों नहीं देखते हो? इसमें जो थ्रिल है, इसमें जो एडवेंचर है, जो मजा है, दुनिया के किसी एडवेंचर स्पोर्ट में नहीं है। मतलब कि हम हाथ पैर मार रहे हैं आगे बढ़ने के लिए, ग्रो करने के लिए। ग्रो तो करना ही है ना, कुछ तो करना ही है। अपनी लाइफ बनाने के लिए हम ट्राई कर रहे हैं। इसमें मजा है ज्यादा या बैठ करके बस तीन घंटे तक पिक्चर देख रहे हैं और खुश होकर के बाहर आ गए हैं, यहाँ पता नहीं क्या हो गया। <laughs> हाँ, वो अपनी जगह पर है, मैं ये नहीं कह रहा मूवीज नहीं देखनी है, बट मैं ये कह रहा हूं कि this is much more entertaining. मतलब लाइफ को ऐसा बनाओ, एक बर्डन की तरह मत देखो अपनी लाइफ को, जैसा कि सब आपके आसपास में लोग और घर वाले चाहते हैं कि आप ऐसा मानो कि लाइफ एक बर्डन है, एक रेस है, कंपटीशन है, आपको ज्यादा मार्क्स लाने हैं, आपको ये करना है, आपको ऐसे मत देखो लाइफ को। ठीक है, जबरदस्ती अगर आपके ऊपर प्रेशर ज्यादा है वो करना पड़ रहा है, करो, लेकिन साथ साथ में कुछ तो हाथ पैर मारो ना। लाइफ में आगे जाकर के ये रिग्रेट तो ना रहे कि मैंने कभी कुछ ट्राई नहीं किया। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग आइडिया है जो ये बोल रहे हैं। ये समझ पा रहे हो ना आप क्या है? कुछ नहीं करना है, खेतों में जाना है, लोटा लेके नहीं जाना है। हाँ। क्यों जाना है? खेतों में जा करके वहां पे जो फार्मर्स हैं उनसे बात करनी है। अपने एक दो और अगर कोई थोड़े से पागल टाइप के दोस्त हैं आपके, थोड़े मेरे टाइप के कैरेक्टर अगर आपके फ्रेंड सर्कल में है या कुछ है, उनको भी साथ में मिला लो। मतलब दो तीन दोस्त इकट्ठे हो गए, फिर वहां पर गए, वहां पर जा करके और कुछ नहीं तो देखो उन लोगों की लाइफ क्या है। स्कूल्स में होता नहीं है कि आपको ले करके जाते हैं इंडस्ट्री दिखाने के लिए, तो यही सोच लो कि मैं काम करने के लिए या बिजनेस करने के लिए नहीं जा रही हूँ। Don't think कि मैं बिजनेस कर रही हूँ या बिजनेस कर रहा हूँ, मैं कुछ सीखने के लिए जा रहा हूँ। इसमें मजा आएगा या नहीं आएगा? आप किसको ऑब्जर्व कर रहे हो, किसको स्टडी कर रहे हो? लाइफ को स्टडी कर रहे हो। कितना कुछ सीखने को मिलेगा। आप उनसे बात कर सकते हो कि आप बीस रुपए का बेच रहे हो और मार्केट में वो जो हमारे घर के पास में दुकान वाला है वो सौ रुपए का बेच रहा है, ये हो क्या रहा है? तो बताएगा देखो जी ये पूरा का पूरा सिस्टम है, तो उनको आप बोलो कि अगर थोड़ा बहुत मुझे अपने घर के लिए चाहिए हो तो आपसे ले सकता हूँ। आपके घर वाले भी खुश, <laughs> आपकी माँ को और क्या चाहिए? हाँ, सब्जी वाले से पाँच पाँच रुपए के लिए पीछे लड़ती है। <laughs> तो फिर आपने अपने पहले घर के लिए लिया, फिर बोला कि मेरे को अपने पड़ोसी के लिए भी चाहिए। पड़ोसी भी आपके पास आएँगे लाइन लगा करके, क्योंकि पैसे बचाना किसको नहीं अच्छा लगता है, और वो भी फ्रेश वहाँ से आ रहा है डायरेक्ट, बीच में कोई चैनल नहीं है। तो अब ये काम आपको चलाना नहीं पड़ेगा, ये अपने आप ही चल जाएगा वर्ड ऑफ माउथ से। आपकी मदर के पेट में बात पचेगी कि अरे तुम कहाँ ये सौ रुपए का लेते, मेरा बेटा तो बीस बीस रुपए में ला रहा है। हाँ, तो पूरे आपके ब्लॉक में बात फैल जाएगी। आपका अपार्टमेंट है जो भी है, जहाँ पर भी आप रहते हो वहाँ पर बात फैल जाएगी। तो अब आपको उनके पास नहीं जाना पड़ेगा, वो खुद चल करके आपके पास में आएँगे कि बेटा हमारे लिए भी जरा कुछ कर दो। तो आपने वहाँ पर उस बंदे से लेना शुरू कर दिया, थोड़ा प्रॉफिट उसको भी देना शुरू कर दिया। उसको बोला देख तू मार्केट में बीस रुपए का बेच रहा है, मैं तेरे से तीस का लूँगा। तो वो भी खुश। उसको बोलो कि मेरे को क्वालिटी बढ़िया चाहिए, जो सड़ा हुआ माल है वो मार्केट में दे, और जो तेरा बेस्ट माल है वो मुझे दे, मैं तुझे तीस रुपए दूँगा। और आपने ऑनेस्टली बता दिया कि देखो मैं तीस रुपए का पीछे से लेती हूँ। कोई झूठ बोलने की जरूरत नहीं है लाइफ में, आगे बढ़ने के लिए कोई घपला करने की जरूरत नहीं है। आपने ईमानदारी से बता दी कि मैं वहाँ से तीस रुपए का लेकर के आती हूँ या आता हूँ, और इसमें मेरा इतना खर्चा होता है, इतना मैं अपने पास में रखता हूँ इसके अंदर। बट आप अगर देखोगे तो आपको मार्केट से सस्ता ही मिल रहा है। अगर वो कहते हैं कि नहीं इससे कम में दे दो, तो बोलो आप डायरेक्ट जा करके ले लो। <laughs> देखो ईमानदारी में बड़ी ताकत है। अभी आप लोगों को पता नहीं है ईमानदारी की ताकत क्या है। Honesty is the best policy. इस तरह से आप कितना ग्रो कर सकते हो बताओ, ऊपर की लिमिट क्या है, पोटेंशियल क्या है। क्या कभी भी ऐसा होगा कि वो लोग जो भी जो घरों में जहाँ पर आप सप्लाई कर रहे हो वो लोग सब्जियाँ खाना बंद कर देंगे, खाना खाना बंद कर देंगे? पॉसिबल है? इम्पॉसिबल। तो आपका बिजनेस कभी भी बंद हो सकता है, कम हो सकता है, या बढ़ना ही बढ़ना है फ्यूचर के अंदर, बढ़ना ही बढ़ना है। कंपटीशन क्या है इस बिजनेस के अंदर आपके लिए? जीरो। क्यों? क्योंकि खच्चरों की ऐसी सोच है ही नहीं। लोग वही करेंगे जो सब कर रहे हैं। आप अकेले दिख रहे होगे दूर दूर तक जो ऐसा कुछ कर रहे होगे। इस वीडियो के बावजूद देख रहे हो, ये कड़वा सच है। अलग करने का दम होता नहीं है लोगों के अंदर। तो ये मत समझना कि अगर ये वीडियो आ गई तो पता नहीं लाखों लोग ये करते लोग नहीं करेंगे। वो वही अपनी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे, सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी।
एसएससी।
हाँ सॉरी, एसएससी, हाँ वही गवर्नमेंट जॉब्स के लिए रेस लगी हुई है। कितने लोग अप्लाई कर रहे हैं? दस लाख, बीस लाख। जॉब कितनों को मिलती है? तीन हजार, चार हजार। भागो इस रेस में। क्यों? क्योंकि हमारे घर वाले भी कह रहे हैं भागो, और सब भाग रहे हैं तो मैं भी भाग रहा हूं, तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है ये करके। बट अगर एक्चुअल में आपको एक ढंग की लाइफ चाहिए तो ऐसी सोच चाहिए जिस सोच की मैं बात कर रहा हूं। Please have a seat. एक बहुत बड़ी बात आपको यहां पर बताता हूं, अगर आप जेन्युइनली कुछ ऐसा कर गए तो, तो ये मत समझना आप सिर्फ अपने लिए कुछ कर रहे हो। आप लाखों जो इंडिया में स्टूडेंट्स हैं या जो और आपके जैसे लोग हैं जिनको समझ नहीं आ रहा है हम क्या करें, उनके लिए एक ऐसा दरवाजा खोल रहे हो जिसके बारे में अभी किसी को पता ही नहीं है। क्योंकि ऐसे ही एग्जाम्पल्स हमको चाहिए एक्चुअल में सोसाइटी के अंदर। ऐसे हीरो नहीं चाहिए ए I R one, समझ गए? उनको हीरो बनाया जा रहा है, न्यूज़पेपर्स के अंदर उनकी फोटोग्राफ्स दी जा रही है, जिसको देख देख करके आपके पेरेंट्स भी चमक रहे हैं कि ये क्या है, हाँ आपको सपने आ रहे हैं मेरी भी ए I R बनाई। ऐसे हीरो चाहिए सोसाइटी को या ऐसे जैसे कि अभी यहां पर डिस्कशन चल रही है? हीरो तो आप बन ही जाओगे, क्योंकि चढ़ते सूरज को सलाम है, पैसे को सलाम है। अगर आप यहां से फाइनेंशियली सक्सेसफुल हुए तो आपकी फैमिली में, आपके फ्रेंड सर्कल में आपका एग्जाम्पल दिया जाएगा बाकी सबको। तो अगर आपने रेस से कुछ अलग किया और फिर आपका एग्जाम्पल दे रहे हैं इस दुनिया में, तो आप एक असली हीरो हो। You are the real hero. समझ गए ना? क्योंकि आप रास्ते खोल रहे हो इस दुनिया के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट को एम्प्लॉयमेंट में कन्वर्ट कर रहे हो, अलग अलग रास्ते खोल करके। तो बनना है तो ऐसे बनो, समझ गए?
सर हम कुछ नया ट्राई करते हैं, फेल हो जाते हैं, फिर कुछ नया ट्राई करते हैं, फिर फेल हो जाते हैं। तो सर थर्ड टाइम तो हम ये सोचेंगे कि हम ये आइडिया ड्रॉप कर देते हैं या फिर किसी और आइडिया के बारे में सोचते हैं।
ये तो कन्वेंशनल पाथ पर भी है या वहां पर नहीं है? वहां पे ज्यादा है। यहां पर फेलियर होने के चांसेस है क्या? पहले तो आप मुझे ये समझा दो। ये जैसे किसान वाला एक एग्जांपल था, सिंपल सा फार्मर वाला, यहां पर फेलियर का मतलब क्या है? फेल हो सकते हो, चाहो भी तो नहीं हो सकते। गए उस बंदे के पास में, उसकी थोड़ी बहुत फोटो वोटो खींची, उससे बात करी, यहां पर फेलियर है कहां? उससे जा करके थोड़ी सी उसकी खेतों में से वो वैसे ही दे देगा आपको सब्जी। आप उसके पास गए हो तो वैसे ही दे देंगे, लो दो चार किलो ले जाओ फ्री में। तो आप तो वहां पे वैसे ही सक्सेसफुल हो गए, फ्री में माल आ गया आपके घर में। हाँ, तो फेल हो गए कहां? मैंने अब तक जो भी एग्जांपल्स दिए वहां पर कितने की इन्वेस्टमेंट है? एक लाख रुपए की, दो लाख की, पांच लाख की। आपको एक एंट्रेंस को क्रैक करना है, वहां पर कितने की इन्वेस्टमेंट है?
लाखों।
वहां पर फेलियर होने के चांसेस क्या है? Ninety percent, ninety five percent, ninety nine percent. यहां पर इन्वेस्टमेंट क्या है? जो भी अब तक हमारा डिस्कशन हुआ है, जीरो। सक्सेसफुल होने के चांसेस क्या है? Ninety percent, ninety five percent, ninety nine percent. सच है झूठ है? हंड्रेड भी छोड़ दो, नाइंटी परसेंट। इसको समझदारी कहेंगे या जो पूरी दुनिया आपको कह रही है करने के लिए फिर भी आप वो कर रहे हो प्रेशर की वजह से, डर की वजह से, उसको समझदारी कहेंगे।
Somebody wants to really go for a competition exam or IAS or Something like that. But nobody's forcing that person, but that person really wants to do that.
हाँ, वजह क्या है करने की?
So then, so society, same thing.
Excellent point, इन्होंने बहुत अच्छा पॉइंट बोला है यहाँ पर कि अगर कोई इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जाना चाहता है या चाहती है, इसलिए नहीं कि मुझे इसको क्रैक करना है और मुझे सेफ्टी चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, क्योंकि 90% लोगों को यही चाहिए, उनको कंट्रीब्यूट नहीं करना है सोसाइटी को। बट अगर अंदर से आपके आ रहा है कि मुझे मान लो ये ऑफिसर बनना है, इसको क्रैक करके, सिविल सर्विसेज को क्रैक करके और जेन्युइनली कुछ चेंज लेकर के आना है सोसाइटी के अंदर, then hats off to you. But अगर एक्चुअल में ये है तो, अभी आप बोल रहे हो ये है लेकिन एक्चुअल में कुछ और ही है, समझ गए ना? एक्चुअल में ये है कि अगर मैं ये कर गई तो कितना मजा आएगा, बत्ती वाली गाड़ी मिलेगी, समझ गए, लाइफ सेट है, मेरे को घर मिलेगा, मेरे को इतनी सैलरी मिलेगी, उसके बाद में पेंशन भी मिलेगी, मेरे घर वाले कितने खुश हो जाएँगे। तो अब होगा क्या, आप वहाँ पहुँच भी जाओगे और वहाँ पहुँच करके आपने देखा, बड़े अपने सपने पिरोए थे कि मेरे को ये करना है वो करना है, वहाँ जाकर के देखा पूरा सिस्टम करप्ट है, आपके ऊपर भी लोग करप्ट है, नीचे भी करप्ट है। अब क्या करोगे? लगाओ दिमाग। अगर तो आपका पर्पस जेन्युइनली ये था कि मेरे को बदलाव लेकर के आना है, तो अब आप बदलोगे उस सिस्टम को, दिमाग लगाओगे कि अब मैं कैसे इसको ठीक करूँ। अगर फोकस ही यही था जो सारे घर वाले आपके दिमाग में भर रहे हैं, सरकारी नौकरी सरकारी नौकरी सरकारी नौकरी, तो क्या होगा, जैसे ही वो आपको नौकरी मिल जाएगी, सक्सेस आपके दिमाग पे चढ़ जाएगी और उस नौकरी को खोने का डर आपके ऊपर इतना हावी हो जाएगा कि अगर वहाँ पर करप्शन है और आपने अपने घर वालों से बात भी करी, घर वाले क्या कहेंगे, तू अपने काम से काम रख,
Sometimes it happens कि हम uh, जैसे जो पॉलिटिकल होता है उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते because जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं वो नहीं जा सकते तो uh, वो भी येस और नो मतलब they work according to them.
तो फिर मत करो वो काम। एज सिंपल एज दैट। आपको कठपुतली बनना है, वही मैं पूछ रहा हूँ, इसको ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूँ। If you are taking that job of social welfare, if that is your motive, तैयार होकर के जाना कि ये तो फिर एक लड़ाई है, it's not a cake walk. क्या वहाँ जाओगे और एकदम से आपको सब कुछ अच्छा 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 होने लग जाएगा, या आपके आसपास में ऊपर लोग बैठे होंगे, जाओ भला करो दुनिया का, ऐसा नहीं होगा। दुनिया मरती है मर जाए, हमारी जेब में पैसा आना चाहिए। तब अगर आपके अंदर ये वैल्यूज होंगी, आपकी लाइफ का पर्पस ये होगा कि मुझे बदलाव लाना है, तो आप पहले से ही माइंड मेकअप करके गए हो कि मुझे इस एग्जामिनेशन को क्रैक करना है, अंदर जाना है और जो होगा देखा जाएगा। इस तरह से आप चल रहे हो तो हैट्स ऑफ टू यू, नहीं तो कठपुतली हो। क्या कर रहे हो, अपनी ईगो को सेटिस्फाई कर रहे हो। अल्टीमेटली एक लाइबिलिटी हो हमारी कंट्री के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर। एक ऐसा बंदा जो सरकारी इस मशीनरी में फिट हुआ पड़ा है लेकिन अपना काम ढंग से नहीं कर रहा है, वो हम लोगों के लिए अच्छा है बुरा है? बुरा है। हम उसको दुआएँ देंगे, बददुआएँ देंगे, तो आपको भी बददुआएँ मिलने वाली है। इस शर्मिंदगी के साथ जी सकते हो तो बहुत बढ़िया, जीते रहो। शीशे में अपने आप को देखो, हाँ मैं तो ये हूँ, मैं तो वो हूँ, क्या हो? बददुआ मिल रही है सवा सौ करोड़ लोगों की आपको, सच है ये।
तो आपको यह होना चाहिए कि मैंने अपनी लाइफ में क्या किया, ये नहीं कि क्या अचीव किया। अचीव समझ गए ना किस वे में? नौकरी अचीव करी, घर अचीव किया, गाड़ी अचीव करी, ये पैसा अचीव किया, ये वो, ये सब कचरा है, कुछ नहीं है। मैं इसमें इंटरेस्टेड हूं आपने अपनी लाइफ में क्या काम किया। जैसे ही वहां आप उसमें जाओगे, आपकी वो जॉब लगी, जो ड्रीम है आपके पेरेंट्स की, तो आपको इतना बड़ा हीरो बना दिया जाएगा जिसकी कोई हद नहीं है। कहां कहां तक लड्डू बटेंगे आप सोच भी नहीं सकते। तो उनकी नजर में क्या हुआ, आपकी लाइफ का जो मकसद था वो पूरा हो गया, जबकि एक्चुअल में कुछ भी नहीं हुआ है। अभी आपने किया ही क्या है, अभी तो काम शुरू हुआ है और आपको लग रहा है काम खत्म हो गया। इसीलिए हमारी कंट्री का ऐसा हाल है। अपब्रिंगिंग ही गलत है, वैल्यूज ही गलत है, हीरो गलत लोगों को बनाया जा रहा है। हीरो बनाना चाहिए उसको। अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब में गए, आपने क्या किया, क्या आपने इंपैक्ट डाला इस सोसाइटी के ऊपर, क्या काम किया, चेंज क्या लेकर के आए, हैव यू चेंज समथिंग?
चेंज क्या लाए?
चाहे आप एक, जरूरी नहीं आपको कोई बहुत बड़ा चेंज लेकर के आना है, आप एक गवर्नमेंट स्कूल के टीचर हो तो आपने ये ठान लिया कि मुझे बाकियों का नहीं पता, लेकिन मेरे कॉन्टैक्ट में जो बच्चे आएंगे, ये पचास बच्चे हैं मेरे कॉन्टैक्ट में, हर साल ये पचास नए बच्चे मेरे कॉन्टैक्ट में आएंगे, इनकी लाइफ तो मैं बदल दूंगी, इनके एक एक के साथ में बैठूंगी और कोशिश करूंगी किसी भी तरह से ये अपने पोटेंशियल को पहचान सके, और कुछ नहीं तो इनको अप्रिशिएट करूंगी। वो भी बहुत बड़ी चीज होती है। एक बच्चे के लिए अप्रिसिएशन से बड़ा कुछ होता नहीं है, वो लाइफ को ऐसे चेंज कर देता है। स्कूल टाइम में मेरी एक मॉरल साइंस की टीचर थी, उसने पता नहीं क्या, मैं तो थका हुआ सा स्टूडेंट था, वैसे ही उसने बोल दिया क्लास के सामने कि संदीप तुम बहुत आगे जाओगे लाइफ में। मुझे अभी तक याद है वो बात। आपको भी याद होंगी अपनी ऐसे कोई ना कोई टीचर्स जिसने आपको कुछ अच्छा बोला, और वो भी याद होंगी जो मारते थे पीटते थे। मैं ये तक सोचता था स्कूल में कि जब मैं निकल जाऊंगा ना स्कूल से तो मर्डर करूंगा। तो टीचर थी बहुत मारती थी मेरे को, बहुत पिटाई हुई है मेरी। मैंने सोचा था, अब हंसी आती है अपने आप में। सही में सोचता था कैसे मारूंगा बाहर निकल कर, मूवीज तो देखता ही था ना। तो अब आपको देखना है आपको कैसा बनना है। इससे होता क्या है, हमको अंदर से सेटिस्फैक्शन मिलती है। यही लाइफ का पर्पस है और कुछ नहीं है। क्लियर हो गया ना? तो मैं ये नहीं कह रहा ये करना है वो करना है। Purpose must be clear, purpose must not be money, purpose must not be security, purpose must not be कि मुझे ये पोजीशन चाहिए, मुझे ये रैंक चाहिए। That must not be the target, that must not be the purpose. वो पर्पस ही गलत है। Purpose must not be job, purpose must be कि इस जॉब के थ्रू मैं क्या करने वाली हूं, और फिर अपना गोल बनाना है और फिर वहां पर अपना सौ परसेंट लगा देना है, तब मजा आएगा खेल में।